हेलो बच्चों, मैं अमित बैनर्जी एक बार फिर से आपका vision point online class YouTube में स्वागत करता हूं। और जैसा कि बच्चों अभी हम लोगों ने पिछले कुछ लेक्चर्स में पढ़े हैं, अब हम लोग national income के एकदम लास्ट में पहुंच चुके हैं। और इससे पहले आपने national income की बहुत सारी क्लासेस देखी हैं, सुनी हैं, समझी हैं और इसी के साथ साथ आप अपने कुछ क्वेरीज पूछ रहे हैं। मेरे को अभी लास्ट कुछ बच्चों ने एक एडवाइस किया है कि सर बेहतर होगा कि आप कुछ हमें बोर्ड में कुछ पूछे गए क्वेश्चंस को भी सॉल्व करवाते चले साथ में। तो मेरे बच्चों मुझे बहुत अच्छा लगा आपका एडवाइस कि आपने ये एडवाइस हमें किया और हमें बहुत अच्छा लगा कि आप हमें और इम्प्रूव करने में हेल्प कर रहे हो। तो बच्चों ये एक प्रॉमिस है मेरा कि मैं अपने आगे की कुछ लेक्चर्स में आपको बोर्ड के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी पूछूंगा। और इसी के साथ साथ मैं एक प्रॉमिस आपको और करता हूं आज कि बच्चों आप जो भी क्वेरीज मुझे पूछ रहे हैं, जो भी नंबर्स मेरे पास आ रहे हैं, उन नंबर्स पे मैं लगातार असाइनमेंट भेज रहा हूं। और इन असाइनमेंट के साथ ही साथ हम आपसे अब कुछ सैंपल क्वेश्चंस भी भेजेंगे जो हमारे बोर्ड में पूछे जा सकते हैं या जिस पैटर्न पे हमारे बोर्ड में क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो अब बच्चों मैं आपको एक बार फिर से ये प्रॉमिस करता हूं कि मैं बहुत जल्दी अपने अगले कुछ लेक्चर्स में न्यूमेरिकल क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा और न्यूमेरिकल क्वेश्चन डिस्कस करने के साथ ही साथ मैं आपको वो क्वेश्चंस पूछूं, डिस्कस करूंगा या सॉल्व करवाऊंगा जो हमसे बोर्ड में पूछे गए हैं। लेकिन उससे पहले आप ढेर सारी क्वेरीज भेजिए। आप क्वेरीज भेजेंगे तो मैं उन न्यूमेरिकल्स को स्टार्ट करने से पहले आपको एक असाइनमेंट भेजूंगा, सॉल्व करना पहले खुद से, जब नहीं कर पाओगे हम लोग उसको अपने लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो प्रैक्टिस होगी और डिस्कशन होगा और साथ ही साथ वो हम लोग प्रॉब्लम जो होगी वो भी शॉर्ट आउट होगी। तो बच्चों तैयार रहना अगले कुछ क्वेश्चंस के लिए और अपने क्वेश्चंस भेजो जिससे कि हम आपको कुछ असाइनमेंट भेज सके। ठीक है, thank you बच्चों। अब जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हम लोग national income के आखिरी पड़ाव पे आ चुके हैं, तो national income का आखिरी पड़ाव हम लोग का लेक्चर ट्वेल्थ है। ठीक है, ये हमारा लास्ट लेक्चर नहीं है, अभी आगे दो एक लेक्चर और भी होने हैं।
पर ये लास्ट टॉपिक है national income का, ये लास्ट टॉपिक है। वो लास्ट टॉपिक क्या है, जब हम लोग कैलकुलेट करते थे बेटा, तो हम लोग इससे पहले कैलकुलेशन के दो मेथड सीख चुके हैं। पहला मेथड हम सीख चुके हैं इनकम मेथड, दूसरा मेथड हम सीख चुके हैं एक्सपेंडिचर मेथड, और तीसरा मेथड हम सीखने जा रहे हैं Value Added Method. क्या सीखने जा रहे हैं? Value Added Method. ठीक है, तो स्टार्ट करूं मैं आगे, तो मैं आपको बता दूं आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे measurement of national income by value added method. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मेरा नाम इतने दिन में आपको पता चल ही चुका होगा मेरे ख्याल से। गुड, तो क्या है Value Added Method. ठीक है, अब पहले ये सीखो बच्चों कि जो मैं एक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं वैल्यू एडेड, ये वैल्यू एडेड एग्जैक्टली है क्या। ठीक है, देखो मैंने दो शब्द आपसे बोला है और मैंने कई बार आपसे कहा है कि बच्चों मेरी एक आदत है, मैं आपसे भी वही उम्मीद करता हूं कि कुछ कीवर्ड्स सीखो, उन कीवर्ड्स को सीख लोगे तो बाकी कहानी अपने आप बना लोगे। ठीक है, कीवर्ड्स क्या होता है, आपको हेल्प करती है उस चीज़ को पूरा समझने और समझाने में। आगे बात करते हैं वैल्यू एडेड। मैंने क्या बोला आपसे, दो शब्द वैल्यू एडेड, यानी आप क्या कर रहे हो, वैल्यू को किसी कमोडिटी की वैल्यू को और इंक्रीज कर रहे हो। तो बेटा एक चीज़ मुझे ये बताना, अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा वैल्यू को इंक्रीज कैसे कर सकते हैं, तो मैं ये टॉपिक आपको स्टार्ट करूं इससे पहले मैं आपको एक चीज़ समझाता हूं। मान लो आपको एक, एक रॉ फॉर्म में एक लकड़ी का टुकड़ा दिया गया, एक रॉ फॉर्म में लकड़ी का टुकड़ा दिया गया, तो उस लकड़ी के टुकड़े के लिए आप कितना पैसा खर्च करने को तैयार होगे? आप में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो बोलेंगे नहीं सर मुझे तो खरीदना ही नहीं है। आप में से बहुत से अच्छे बच्चे होंगे जो बोलोगे कि खरीदना ही नहीं है, मतलब आप उसमें कुछ पे करने को तैयार ही नहीं हो। लेकिन अगर कोई बंदा जो कि फर्नीचर बनाने का काम कर रहा होगा तो वो क्या कहेगा, वो कहेगा हाँ ठीक है मैं तैयार हूं, एक काम करते हैं लकड़ी का एक टुकड़ा खरीदते हैं, और लकड़ी का टुकड़ा खरीदने के बाद में आप जो है क्या कहते हैं उसको लेके आते हो दो हज़ार रुपये का मान लो। ठीक है, अब दो हज़ार रुपये का लाते हो, उस लकड़ी के टुकड़े का फॉर्म चेंज करते हो, फॉर्म चेंज करने के बाद उसको टेबल चेयर कुछ अलमीरा कुछ भी बनाते हो, बनाने के बाद उसको आप पॉलिश करते हो, ब्रश करते हो, पेंट करते हो, और फिर फाइनल जब आप उसको बेच रहे होते हो तो शायद वो जो दो हज़ार का टुकड़ा था वो बीस हज़ार में बिक रहा होता है। तो आपने क्या किया, हर स्टेप में वैल्यू ऐड किया, हर स्टेप में वैल्यू ऐड किया। आपने उस लकड़ी को पहले शेप में कट किया होगा, फिर इंक्रीज हुआ होगा उसका कुछ प्राइस, फिर आपने उसको कुछ शेप दिया होगा टेबल का, चेयर का, फिर उस पर आपने पॉलिश किया होगा, पेंट किया होगा। तो हर स्टेप में क्या हो रहा है, वो इंक्रीज होती जा रही है उसकी प्राइस। ठीक है, तो हो क्या रहा है बच्चे, हो ये रहा है कि हम लोग हर एक स्टेप में प्रोडक्शन यूनिट में हर एक माने कंज्यूम करने से पहले जो भी उसमें इंटरमीडिएट गुड्स लग रहा है उसकी कीमत क्या हो रही है, हर स्टेज में इंक्रीज होती जा रही है। तो ये जो स्टेज में इंक्रीज होती जा रही है इसे हम लोग क्या कहते हैं, वैल्यू एडेड। क्या कहते हैं, वैल्यू एडेड। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया, अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं। तो हुआ क्या, this method is used to measure national income in different phases of production, in different phases of production. जैसा कि मैंने अभी आपसे बोला कि लकड़ी से स्टार्ट हुआ ये गेम, कहां पे खत्म हुआ, खत्म हुआ जब वो फाइनल गुड्स यानी कि चेयर, टेबल, फर्नीचर, अलमीरा कुछ बन के बिक गया। ठीक है, तो डिफरेंट फेजेस ऑफ प्रोडक्शन, तो ये प्रोडक्शन फेज आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल आ गया। तो in the circular flow it shows the contribution of each producing unit in the production process. It shows the contribution of each producing, producing unit in the production process. तो यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे आप प्रोड्यूस कर रहे हो, जैसे जैसे स्टेजेस चेंज हो रहे हैं, वैसे वैसे क्या हो रहा है बच्चे, वैसे वैसे उसकी वैल्यू भी इंक्रीज हो जा रही है। और ये वैल्यू जो इंक्रीज हो रही है क्या कहला रही है, वैल्यू एडेड। ठीक है, दूसरी चीज क्या बोली, every individual enterprise adds certain value to the product, add certain value to the product, ठीक, which it purchases from some other firm as intermediate goods, some other firm as intermediate goods. कोई भी चीज़ ले लो, जैसे आप मान लो कि आप, अ, कोई मिठाई खरीदने जाते हो तो मिठाई खरीदने में भी आपको इंटरमीडिएट गुड्स लगता होगा। इंटरमीडिएट गुड्स जैसे कि मान लो खोआ कहीं से आप खरीदते होगे, बनाते होगे, मिल्क कहीं से खरीदते होगे, बनाते होगे, फिर आप उसमें और भी कई इंग्रेडिएंट्स देते हो, तब जाके वो एक कन्वर्ट होता है एक फाइनल कंज्यूम करने के लिए। ठीक है, आप केक ले लो तो केक में क्या हो रहा है, आप केक के लिए मैदा कहीं से खरीदते होगे, आप केक के लिए मैदा खरीदा गया तो मैदे वाले ने, मिलर ने क्या किया, फ्लोर कहीं से खरीदा होगा, उसके लिए वो फार्मर से खरीदा होगा। तो ये कई स्टेज में क्या हो रहा है, फार्मर ने जो बेचा और बेकर ने जो प्राइस ली आपसे किसी पेस्ट्री की या किसी केक की, क्या दोनों सेम है? नहीं सेम है, क्योंकि हर स्टेज में क्या हो रहा है, प्राइस चेंज होती जा रही है। ठीक है, हर स्टेज में क्या हो रहा है, प्राइस चेंज हो रही है। और वो क्या कर रहा है, बेक, हर, हर इंस्टीट्यूशन किसी और इंस्टीट्यूशन से इसको खरीद रहा है और खरीदने के साथ ही साथ वो अपने कुछ कीमत बढ़ा के, कुछ शेप चेंज करके तब वो मार्केट में सेल कर रहा है। ठीक है, चलो तो फिर से कहानी समझ में आ गई होगी। Every individual enterprise add certain value of products which it purchases from some other firm as intermediate goods. ठीक है, चलो, when value added by each and every individual firm is summed up, we get value of national income. ठीक है, अभी हम लोग इसमें आएंगे बेटा, अभी इसका एक कैलकुलेशन है कि आपने कितना वैल्यू ऐड किया, जो जो वैल्यू ऐड हुआ उसको अलग कर लो, अलग करके जब आप ऐड कर दोगे तो वो क्या मिल जाएगा आपको, आपको मिल जाएगा national income. ठीक है, जिसमें कि Value Added Method का एक कहानी।
नेक्स्ट आ जाओ। अब देखो Value Added Method को हम लोग कुछ और नाम से भी जानते हैं। Value Added Method को हम लोग क्या होता है, कुछ और नाम से भी जानते हैं। वो नाम क्या है? पहला नाम है प्रोडक्ट मेथड, दूसरा नाम है इन्वेंट्री मेथड, तीसरा नाम है नेट आउटपुट मेथड, चौथा है इंडस्ट्रियल ओरिजिन मेथड और पांचवा है कमोडिटी सर्विस मेथड। ठीक है, आप याद रखना चाहो याद रख सकते हो, नहीं रखना चाहो मत रखो, ठीक है, आपकी मर्जी। लेकिन इतना ध्यान रखना कि product method, inventory method, net output method, industrial origin method और कमोडिटी सर्विस मेथड, ये सारी चीजें क्या हैं, एक है। ये सारी चीजें क्या हैं, एक है। ठीक है, फिर आगे बढ़ो, वैल्यू एडेड है क्या? Value added refers to the addition of value. आगे मैं एग्जांपल ले रहा हूं बच्चे, उस एग्जांपल से आपको और अच्छा समझ में आ जाएगा, लेकिन अभी समझना क्या बोल रहा हूं मैं। Value added refers to the addition of value to the raw material. Raw material का मतलब क्या हो गया, इंटरमीडिएट गुड्स। अब अगर कहीं भी वो फाइनल कमोडिटी बनने से पहले कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी फर्म जब दूसरे फर्म से परचेज करके उसका शेप चेंज कर रहा है तो वो हमेशा क्या रहेगा, उसके लिए इंटरमीडिएट गुड्स रहेगा। ठीक है, तो intermediate goods by a firm by virtue of its productive activity, it is the contribution of an enterprise to the current flow of goods. ये क्या है, एक कंट्रीब्यूशन है of enterprise to current flow of goods and services. ठीक है, कोई भी फर्म अगर उसको कुछ चेंज कर रही है, फर्म को चेंज करके आगे सेल कर रही है, तो जाहिर सी बात है वो क्या कर रही है, उस फ्लो में कुछ ना कुछ चेंज अपना ला रही है। फिर it is calculated as difference between value of output and value of intermediate consumption. ठीक है, ये कैलकुलेट कैसे होता है, ये कैलकुलेट होने के लिए वैल्यू ऑफ आउटपुट और वैल्यू ऑफ इंटरमीडिएट कंजम्पशन को माइनस कर देते हैं। वैल्यू एडेड कैसे कैलकुलेट करेंगे, value of output minus intermediate consumption. ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गई बात। चलो इसके बाद क्या होता है बच्चे, एक एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल क्या लेते हैं, एग्जाम्पल ये लेते हैं, मान लो एक बेकर है। कौन है, मान लो एक बेकर है। इसने क्या किया, इसने कुछ बेकरी के लिए फ्लोर चाहिए इसको, कुछ मैदा चाहिए इसको, तो ये क्या कर रहा है, suppose a baker needs only flour to produce bread. ठीक है, He purchases flour as input worth rupees 500। इस 500 को ध्यान रखना, इस 500 को ध्यान रखना। उसने कितने का खरीदा है? 500 रुपए का खरीदा है। और ये 500 रुपए खरीदने के बाद फ्रॉम द मिलर, किससे खरीदा है? मिलर से खरीदा है, यानी जिसने कन्वर्ट किया होगा एक फार्मर से लेकर के, तो मिलर से खरीदा। And then virtue of its productive activity कुछ यूज किया उसने, ब्रेड कन्वर्ट किया, फ्लोर इनटू ब्रेड, क्या किया उसने? फ्लोर को ब्रेड में कन्वर्ट किया and sales the bread for rupees 700। बच्चों दो बातें समझने वाली है। समझने वाली बात क्या है, उसने क्या किया, उसने फ्लोर खरीदा, कितने का खरीदा? 500 रुपये खरीदा, और क्या किया उसने? 700 में बेच दिया। उसने 500 का खरीदा और 700 में बेचा। आपको सिर्फ दो बातें याद रखनी है। अच्छा, अब अगर मैं इसमें पूछूं आपसे कि बेटा कौन था, मिलर था, किससे खरीदा, बेकर से खरीदा, कितने का खरीदा, 500 का खरीदा, कितने का बेचा, 700 का बेचा। मैं आपसे बोलूं बेटा वैल्यू कितना ऐड हुआ, मैं अगर आपसे पूछूं कि वैल्यू कितना ऐड हुआ तो आप क्या बोलोगे, साहब 500 का खरीदा था, 700 का बेच दिया, यानी 200 रुपए की वैल्यू एडिशन है, यानी क्या है, 200 रुपए का वैल्यू एडिशन है। आगे बढ़ते हैं, ये एग्जाम्पल याद रखना, ठीक है। ठीक, क्या किया, फ्लोर एज इनपुट, उसने यूज किया फ्लोर को as input material, as intermediate goods, और कितने का था, 500, कितने का था, 500 रुपए का था इंटरमीडिएट कंजम्पशन। अब उस 500 को उसने क्या किया, आउटपुट जो उसका बना वो कितने का बना, 700 का बना, ठीक है, कितने का बना, 700 का बना। डिफरेंस कितना है, 700 में 500 माइनस कर दोगे तो वैल्यू एडेड कितना है, added a value of rupees 200, added a value of rupees 200, ठीक है। अब ये 200 की अगर बात की जाए, फिर समझना है इसमें value added by each producing enterprise is also known as gross value added at market price. क्या कहते हैं इसको, gross value added at market price, GVAMP। आपने जो भी वैल्यू ऐड किया उसका एडिशन करोगे तो उससे आपको क्या मिलता है, GVAMP, यानी gross value added at market price. It means value added by baker 200, कितने का किया उसने, 200 का किया, can be termed either as value added और GVAMP। इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, इसको हम लोग GVAMP कह सकते हैं या इसको हम लोग वैल्यू एडेड भी कह सकते हैं, ठीक है। चलो, और मैंने अभी आपसे बोला ही कि वैल्यू एडेड कैलकुलेट करने के लिए क्या करना है, आउटपुट माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन, ठीक।
तो जीवीएमपी क्या है? अब एक बात और समझना, जीवीएमपी मतलब अगर जीवीएमपी की बात की जाए तो सिग्मा जीवीएमपी, यानी यहाँ पे तो हमारा सिर्फ एक ही था ना, वैल्यू एडेड सिर्फ एक दो सौ हो रहा है। अब मान लो इसके स्टेप कुछ और ज़्यादा होते हैं, इसमें कुछ स्टेप ज़्यादा होते हैं, न्यूमेरिकल आपको और ज़्यादा दे दिया जाता। तो जहां जहां वैल्यू ऐड हो रहा है, जिस जिस एंटरप्राइज में वैल्यू ऐड हो रहा है, उन आउटपुट से पहले तक ध्यान देना, इसने चलना शुरू किया, जहां से चलना शुरू किया वहां से लेके जब फाइनल आउटपुट होता है, फाइनल कंजम्पशन के लिए तैयार होता है, वहां तक जिस जिस स्टेज में वैल्यू ऐड हो रहा है उन सारे स्टेजेस को क्या करो, उठा के ऐड कर दो। उन सारे स्टेजेस को क्या करो, उठाकर ऐड कर दो। जब आप उन सारे स्टेजेस को उठा करके ऐड कर दोगे तो वो क्या कहलाएगा, जीवीए एमपी कहलाएगा, सिग्मा जीवीए एमपी कहलाएगा। तो जो सिग्मा जीवीए एमपी होता है, यानी gross value added at market price का एडिशन जो होगा वो ही हमारा होगा जीडीपी एमपी, वो ही हमारा होगा जीडीपी एमपी। ठीक है, तो जीडीपी एमपी और सिग्मा जीवीए एमपी दोनों कहानी क्या हो गई, एक हो गई। ठीक, अगर मैं आपसे बोलूं कि बेटा जीडीपी एमपी कैलकुलेट करो, तो आप जीडीपी एमपी कैलकुलेट करने के लिए क्या करोगे, सारे वैल्यू एडेड उठा करके ऐड कर दोगे, जिस जिस स्टेज में वैल्यू ऐड हो रहा है उठा के ऐड कर दोगे, बोलोगे साहब यही है। इस स्टेज में कितना है, 200 का ग्रॉस वैल्यू एडेड था, यही 200 रुपए क्या हो जाएगा, जीडीपी एमपी हो जाएगा। ठीक है, गुड। एक बात ध्यान रखना, एक पॉइंट है दिमाग में रखना, imports are not separately included. Import क्या होगा, सेपरेटली आपको इसमें लेने की जरूरत नहीं है कि कहीं से आपसे बोला गया कि इंपोर्ट किया, परचेज किया, कोई भी कहानी इंपोर्ट की है तो वो हमको अलग से लिखने की जरूरत नहीं है। If value of intermediate consumption is given, अगर इंटरमीडिएट कंजम्पशन दिया हुआ है तो इंपोर्ट लेने की जरूरत नहीं है। Then imports are not included separately as imports are already included in value of intermediate consumption. ठीक है, यानी अगर इंटरमीडिएट कंजम्पशन दिया हुआ है कि एक बात समझना बेटा, अगर मैं आपसे बोलूं कि एक बंदा एक बेकर केक बना रहा है और केक बनाने के लिए उसने 500 रुपए का फ्लोर लिया हुआ है, ठीक है, 500 रुपए का टोटल फ्लोर लिया हुआ है, यानी इंटरमीडिएट कंजम्पशन कितने का है उसका, 500 का है, और उसमें बोल रहा है कि वो 500 के फ्लोर में 200 का उसने एक्स से खरीदा था, 300 का उसने वाई से खरीदा था, 100 रुपए का उस, अ, सौ, तीन, 200 का उसने वाई से खरीदा था और 100 रुपए का उसने इंपोर्ट किया था। तो भाई जब आपको फाइनल कंजम्पशन मिल गया है, final consumption expenditure, intermediate consumption आपको मिल गया है, तो आपको अलग से इंपोर्ट या किसी चीज को परचेज को कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर इंटरमीडिएट कंजम्पशन दिया होगा तो अलग से आप इंपोर्ट को इंक्लूड नहीं करोगे।
ठीक है, however if domestic purchases are specifically mentioned then imports will also be included. ठीक है, तो क्या होगा अगर डोमेस्टिक परचेज कहीं दिया हुआ है, मतलब एक चीज दी हुई है कि भैया एक आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन नहीं दिया हुआ है, दिया है सौ रुपए का इससे खरीदा, दो सौ रुपए का उससे खरीदा और सौ रुपए का इंपोर्ट किया, तब आप इंपोर्ट को कंसिडर कर दोगे। ठीक है, क्योंकि हमको फाइनल इंटरमीडिएट कंजम्पशन नहीं दिया गया है। चलो ठीक है, अब वैल्यू ऑफ आउटपुट देखो, एक, अ, थोड़ा सा हम लोग जल्दी जल्दी इस टॉपिक को समझेंगे क्योंकि ऐसा है कि हमें ऐसा, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें बहुत सी ज़्यादा चीज़ आपको समझने वाली है नहीं। हम लोग डेली लाइफ में वो सब चीज़ें यूज़ करते हैं और आप वो सारी चीज़ें पहले से जानते हो और बाकी बेसिक चीज़ें हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। चलो, तो वैल्यू ऑफ आउटपुट का मतलब क्या है? Value of output refers to market value of all goods and services, market value of all goods and services produced during a period of one year. Value of output refers to market value of all goods and services. ठीक है, तो वैल्यू ऑफ आउटपुट का मतलब क्या हो गया भाई, आपने जितना टोटल बेचा एक साल में वही हमारा वैल्यू ऑफ आउटपुट है, आपने जितना बेचा वही हमारा क्या है, वैल्यू ऑफ आउटपुट है। देखो वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या है, मैंने अभी जैसा आपसे बोला कि जितने का आपने बेचा, जितने का आपने बेचा वो क्या है आपका वैल्यू ऑफ आउटपुट है। जितने का आपने बेचा वो आपका क्या है, वैल्यू ऑफ आउटपुट है। अब when entire output is not sold, ये बात समझना, when entire output is not sold in an accounting year then the unsold stock is added to value of sales. Unsold stock is excess of closing stock over opening stock and is termed as change in stock. ठीक है, जाहिर सी बात है बच्चे, जरूरी नहीं कि सारा का सारा स्टॉक आपका बिक गया हो ना, कुछ स्टॉक बच भी सकता है। तो क्या बोला कि अनसोल्ड स्टॉक अगर बचा हुआ है किसमें ऐड करना है, वैल्यू ऑफ सेल्स में ऐड कर देना है। ठीक है, और ये मानना है कि वैल्यू ऑफ सेल्स में जो ऐड करोगे ये कहलाएगा change in stock. Change in stock मतलब क्या होता है, आप लोग ये पहले से लगा चुके हो, चेंज इन स्टॉक का मतलब होता है closing stock minus opening stock. ठीक है, चेंज इन स्टॉक का मतलब होता है closing stock minus opening stock. तो closing minus opening is equal to change in stock, और वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या हो गया, sales plus change in stock, sales plus change in stock. ठीक है, चलो तो ये भी आपको समझ में आ गया कि अगर कोई अनसॉल्व, अन-, अनसोल्ड स्टॉक बचा हुआ है अनसोल्ड स्टॉक है तो आप उसको क्या करोगे, सेल्स में ऐड कर दोगे, ठीक है। और ये चेंज इन स्टॉक, और वो जो स्टॉक बचा है अनसोल्ड है, वो क्या कहलाएगा, कहलाएगा चेंज इन स्टॉक। क्या कहलाएगा, चेंज इन स्टॉक। और चेंज इन स्टॉक कैसे कैलकुलेट होगा, closing stock minus opening stock, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, अब हम लोग बात करेंगे स्टेप्स की। अब हम लोग बात करेंगे स्टेप्स की कि वो स्टेप्स क्या होंगे, किसके, Value Added Method के, ठीक है। तो स्टेप में पहला स्टेप क्या है, identify and classify producing unit. पहला स्टेप क्या है, identify and classify producing units, यानी वो यूनिट्स जो प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं। दूसरा, एस्टिमेट जीडीपी एमपी। आप क्या करोगे, जीडीपी एमपी कैलकुलेट करोगे। कैसे करोगे ये मैंने अभी आपको बता दिया कि जो भी जीवीएमपी है उसका एडिशन कैलकुलेट करोगे तो क्या हो जाएगा, जीडीपी एमपी। फिर calculate domestic income. Domestic income का मतलब क्या हो गया, एनडीपीएफसी। अब जो भी आपने जीडीपी किया उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप स्टेज क्या करोगे, जीडीपी एमपी। मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में एक बात बच्चों से कही थी कि बच्चों अब मैं ये मान रहा हूं कि आपको अगर जीडीपी एमपी मिल गया तो एनडीपीएफसी निकालना और एनएनपीएफसी निकालना आ चुका है, ठीक है। क्या करना उसके बाद ये आपको पता है अच्छे से। चलो तो फिर नेक्स्ट स्टेप क्या हो गया, आपने जीडीपी एमपी निकाल लिया, उसके बाद एनडीपीएफसी निकालोगे, उसके बाद क्या करोगे, एनएनपीएफसी निकालोगे, ठीक है। कैसे करेंगे ये हम लोग अभी आगे समझेंगे। देखो सबसे पहले तीन स्टेज होते हैं किसके, प्रोडक्शन के। हम लोग तीन सेक्टर्स में, स्टेज सॉरी मैंने गलत शब्द का इस्तेमाल किया, आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। क्या कर सकते हो, तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। The first step is to identify and classify all the producing enterprises of an economy into तीन स्टेज। कौन से, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्टरी। क्या है तीन stage, primary, secondary and tertiary. क्या कह रहा है, प्राइमरी स्टेज, सेकेंडरी स्टेज और टर्सरी स्टेज। आपने पहले सबसे पहला काम क्या किया, इन तीनों स्टेज को कैलकुलेट किया, आइडेंटिफाई किया, ऐड किया। क्या किया, इन तीनों स्टेज को आइडेंटिफाई किया। आइडेंटिफाई करने के बाद आप इसको उठाकर ऐड कर दोगे। स्टेप टू क्या है, आप जो भी ग्रॉस वैल्यू एडेड, जो भी ग्रॉस वैल्यू एडेड आपको पता है कि सारे स्टेजेस में जब प्रोडक्शन स्टेजेस हैं उस स्टेज में जो भी वैल्यू इंक्रीज हो रही है वो इंक्रीज वैल्यू आप अलग से लोगे वैल्यू एडेड कह करके, और वो वैल्यू एडेड जो आप ले रहे हो उसे क्या करेंगे हम, ऐड करेंगे। क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो Second step, gross value added at market price of each sector is calculated and sum total of GVMP of all sectors given as GDPMP। यानी GVMP को जब आपने ऐड कर दिया तो वो क्या कहलाएगा, GDPMP। पहला स्टेज, पहला स्टेप क्या हुआ, आप आइडेंटिफाई करोगे स्टेजेस को ऑफ प्रोडक्शन। दूसरा क्या है, आप जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है उसको ऐड करोगे, जो ग्रॉस वैल्यू एडेड ऐड होगा वो क्या कहलाएगा, जीडीपीएमपी कहलाएगा। क्या कहलाएगा, जीडीपीएमपी कहलाएगा। अब समझना बच्चों, देखो मैंने आपसे बताया कि मेरा काम सिर्फ कितना है, आपको जीडीपी एमपी तक पहुंचाना। मेरा काम क्या है, आपको जीडीपी एमपी तक पहुंचाना है। ऐसे मेरा काम पूरा आपको बोर्ड एग्जाम तक प्रिपेयर करके पहुंचाना है, लेकिन अभी मैं ये मान के चल रहा हूं, जैसा कि मैंने अभी आपको प्रीवियस टॉपिक में भी कहा था, लेक्चर में भी कहा था कि भाई मेरे आपको क्या मिल गया, जीडीपी एमपी मिल गया। जीडीपी एमपी अगर आपको मिल गया, इसके बाद दो काम करना होता है। क्या करना होता है, डेप्रिसिएशन और नेट इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस करना होता है। जब ये माइनस करोगे तो आपको मिल जाएगा एनडीपीएफसी, और एनडीपीएफसी में अगला स्टेज क्या कर देंगे, एनएफआईए ऐड कर देंगे, तो आपको मिल जाएगा एनएनपी, क्या, नेट नेशनल प्रोडक्ट या national income हमें कैलकुलेट हो जाएगी। तो फिलहाल अभी हम लोग इस पे बाद में आते हैं, एनएनपीएफसी हम बाद में कैलकुलेट करेंगे। हाँ, तो नेक्स्ट स्टेज क्या हुआ बच्चे, नेक्स्ट स्टेज ये हुआ कि आपको मिला क्या, जीडीपी एमपी मिल गया। जीडीपी एमपी में क्या करोगे आप, पहला काम डेप्रिसिएशन माइनस कर दो, दूसरा काम नेट इनडायरेक्ट टैक्स माइनस कर दो, तो आपको क्या मिल गया, एनडीपीएफसी मिल गया। क्या मिल गया, एनडीपीएफसी मिल गया। ठीक है, एक बात ध्यान रखना बच्चों, जरूरी नहीं होती कि हमेशा क्वेश्चन हम शुरुआत से ही लगाना शुरू करें। हमको हो सकता है क्वेश्चन में कभी आपको दे दिया गया कि भाई ऐसा है जीडीपी एमपी इतना है और डेप्रिसिएशन इतना है, एनडीपीएफसी कैलकुलेट करो, तो यहां से भी हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं सॉल्व करना। क्वेश्चन जैसा दिया होगा उसके अकॉर्डिंगली हम लोग स्टेप्स को अप्लाई करेंगे। ठीक है, फिर अब जैसे मान लो आपको एनडीपीएफसी और एनएनपी, एनएफआईए दे दिया, अब एनडीपीएफसी मिल गया, एनएफआईए मिल गया, तो भाई हमको कुछ करना ही नहीं है, एनएनपीएफसी हम कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, तो यानी कि क्वेश्चन जहां से बोलेगा आपको वहीं से हम लोग क्वेश्चन के स्टेप फॉलो करेंगे। जरूरी नहीं कि तब आप बोलो कि सर वो तो आपने बोला था प्राइमरी सेक्टर कैसे आइडेंटिफाई करना है, तो अब जरूरत ही नहीं है हमको, क्योंकि हमें एनडीपीएफसी मिल गया, ठीक है, या जीडीपीएमपी मिल गया। फिर अब ये कहानी हो गई। इसके बाद क्या करना है एनडीपीएफसी में हमको बच्चे, एनडीपीएफसी में अब हमें क्या करना है, एनएफआईए ऐड करना है। क्या करना है, एनएफआईए ऐड करना है। और जैसे ही एनएफआईए ऐड होगा वैसे ही हमें क्या मिल जाएगा बच्चे, वैसे ही हमें मिल जाएगा एनएनपीएफसी। तो एनडीपीएफसी आपको मिला, एनडीपीएफसी में क्या किया, एनएफआईए ऐड कर दिया, तो क्या मिल जाएगा, एनएनपीएफसी।
ठीक है, तो ये तो आपको पता ही है पहले से। तो करना क्या है, फाइनल स्टेप क्या है, फाइनल स्टेप है हमारा NFIA is added to domestic income to arrive at national income. तो हमें क्या हो गया, Value Added Method से नेशनल इनकम सॉल्व हो गया। हमारा काम क्या है, सबसे पहले जी, आप जीवीएमपी कैलकुलेट करो, तीनों से जो सेक्टर्स हैं उसको आइडेंटिफाई करो, वहां पे कितना प्रोड्यूसिंग यूनिट्स, क्या यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है, कितना प्रोड्यूस कर रहा है, क्या वैल्यू चेंजेस हो रहे हैं, वो कैलकुलेट करो। उसके बाद ग्रॉस वैल्यू एडेड को ऐड कर दोगे तो जीडीपी एमपी आ जाएगा। उसके बाद depreciation net indirect tax minus कर दो तो क्या मिल जाएगा आपको, एनडीपीएफसी मिल जाएगा। एनडीपीएफसी में क्या करोगे, एनएफआईए ऐड कर दोगे तो नेशनल इनकम मिल जाएगा। ठीक है, बहुत ठीक है। चलो बच्चों, अब हम लोग इसी के साथ खत्म करने वाले हैं। एक बार मैं फिर से आपको समझा देता हूं मैंने क्या बोला आपको। सबसे पहला काम हमने आपसे कहा कि भाई मेरे तीनों सेक्टर को पहले आइडेंटिफाई कर लो। तीन सेक्टर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्टरी जो सेक्टर दिए हुए हैं उसको आइडेंटिफाई किया, ग्रॉस वैल्यू एडेड कैलकुलेट किया, फिर तीनों वैल्यू को क्या कर दिया हमने, ऐड कर दिया। तीनों वैल्यू को ऐड कर दिया तो क्या मिल गया, जीडीपी एमपी मिल गया। क्या मिल गया, जीडीपी एमपी मिल गया। जीडीपी एमपी में क्या किया, डेप्रिसिएशन और एनआईटी माइनस किया। जीडीपी एमपी में क्या किया, डेप्रिसिएशन और एनआईटी माइनस किया तो क्या मिल गया, एनडीपीएफसी मिल गया। मुझे उम्मीद है बच्चों कि आप लोगों को बहुत ज्यादा लर्न करने की जरूरत भी नहीं, कायदे से सुन लो, क्वेश्चन अपने आप लगेगा। ठीक है, और अगर सुन लोगे कुछ कीवर्ड्स याद रखने की कोशिश करो, आप लिख भी अपने आप लोगे। ठीक है, तो थ्योरेटिकल और न्यूमेरिकल दोनों क्वेश्चन हम लोग इसी सब चीजों से समझ लेंगे, लेकिन नोट्स बनाना मत भूलना और अपनी क्वेरीज सेंड करना मत भूलना। जरूरी नहीं कि आपको डाउट है तभी आप क्वेरी सेंड करो, आप अपनी क्वेरीज सेंड करो, हमारे पास आपका नंबर आएगा, हम उसमें असाइनमेंट और बहुत सी चीजें आपको साथ में स्टडी मटेरियल देना स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ, एनडीपीएफसी में एनएफआईए ऐड किया तो आपको क्या मिल गया, एनएनपीएफसी मिल गया। क्या मिल गया, एनएनपीएफसी मिल गया। ठीक है, एनएनपीएफसी मिला मतलब हमें नेशनल इनकम मिल गया। तो फिलहाल बच्चों आज की टॉपिक हम लोग की यहीं तक है। अगले टॉपिक में हम लोग कुछ प्रिकॉशंस और डबल काउंटिंग डिस्कस करेंगे। अगले टॉपिक में हम लोग क्या करेंगे, लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, प्रिकॉशंस और डबल काउंटिंग डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए आज की वीडियो यहीं पे खत्म होती है और आप क्या करोगे बच्चों, हमारे साथ बने रहोगे और अपने क्वेश्चंस पूछते रहोगे और बार-बार लेक्चर्स को, वीडियोस को देखो, जिससे कि आपको और ज़्यादा क्लियर हो सके। तो आज के लिए बच्चों थैंक यू। और अपने क्वेश्चंस कहाँ सेंड करोगे, नंबर मैंने एक बार फिर से आपको दे दिया, वैसे मुझे लगता है कि ये नंबर अभी तक आपको याद हो गया होगा। साथ ही साथ आप क्या करो, अपने क्वेरीज हमें सेंड करो। तो आज के लिए बच्चों क्या इतना हो गया, फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। स्टेप्स क्लियर हो गया, नेक्स्ट लेक्चर्स में मिलते हैं प्रिकॉशंस और वैल्यू एडेड को समझने के लिए या डबल काउंटिंग को समझने के लिए। थैंक यू बच्चों।